एक दफ़ा का जिक्र है, एक छोटे से गांव में जो खूबसूरत माउंटेन और घने जंगल के दरमियान था, वहां एक छोटा लड़का रहता था जिसका नाम आरिश था। आरिश बहुत क्यूरियस और एडवेंचरस था, हमेशा अजीब और फैंटास्टिकल जगहों के सपने देखता रहता। एक दिन गांव के किनारे की सैर करते हुए उसने एक रास्ता देखा जो उसने पहले कभी नहीं देखा था। ये रास्ता एक पुराने जादुई घर तक जाता था जो फूलों से ढका हुआ था और एक गार्डन जो जादू से चमकता था, उसके इर्द गिर्द था। आरिश खौफ और जोश से घर की तरफ बढ़ता है। जैसे ही उसने दरवाजे का हैंडल छूने की कोशिश की, वो एक गरम, सुनहरी रोशनी से चमक उठा। दरवाज़ा खुद ब खुद खुल गया, जैसे कि वो उसको बुलाता हो। अंदर घर अजीब और शानदार चीजों से भरा हुआ था। किताबें जो राज बताती थीं, पेंटिंग्स जो हरकत करती थीं और फर्नीचर जो अपनी ही धुन पर नचता था। जब आरिश घर को देख रहा था, उसकी मुलाकात एक बारी उल्लू से हुई जो बोल सकता था। उल्लू का नाम ओलिवर था। ओलिवर ने आरिश को समझाया कि ये घर जादू की एक दुनिया है और ये किसी ऐसे शख्स का इंतज़ार कर रहा था जिसका दिल पाक होता कि उसके राज मालूम हो सकें। घर का अपना एक मैजिक था जो अपना जादू उन लोगों से शेयर करना चाहता था जो इसके लायक थे। ओलिवर ने आरिश को घर के अंदर घूमने में मदद की और उसे अद्भुत कमरे दिखाए। एक गार्डन जहां फूल मिलकर गाते थे, एक लाइब्रेरी जहां हर किताब एक अलग दुनिया का दरवाज़ा थी और एक रसोई जहां मसाले और इंग्रेडिएंट्स खुद नाच कर खाना बनाते थे। हर कमरा एक नया राज था और आरिश ये देखकर बहुत खुश होया। लेकिन घर ने आरिश के लिए एक छोटा सा इम्तिहान भी रखा था। घर के सबसे गहराई हिस्से में एक ताला लगा हुआ कमरा था जो सिर्फ वो खोल सकता था जो सच्चे दिल से जादू पे यकीन करता हो। ओलिवर ने आरिश को एक चाबी दी और कहा कि अपने दिल पर भरोसा करो। आरिश ने गहरा सांस लिया और ताला के सामने गया, चाबी डाली और घूमे। दरवाज़ा धीरे धीरे खुल गया और एक कमरा रोशनी से भर गया और ऐसा खूबसूरत मंजर आरिश ने कभी नहीं देखा था। एक आईना जो मुस्तकबिल दिखाता था। इसमें आरिश ने अपने आप को देखा जो बड़ा होके अपने गांव का एक मेहरबान और अक्लमंद लीडर बन गया था, जो अपने गांव में खुशहाली लाता था। उसने महसूस किया कि असली जादू उसके अंदर ही था। आरिश ने ओलिवर और जादू के घर का शुक्रिया अदा किया और वादा किया कि वो अक्सर वापस आएगा। और इस तरह आरिश और जादू का घर सबसे अच्छे दोस्त बन गए और उनकी दोस्ती ने गांव में सालों तक जादू की। Please like and subscribe my YouTube channel.